Welcome back to your YouTube channel the tutorial. Guys, मेरा नाम है नफीस और आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to draw a star diagram, जो कि West Bengal Council of Higher Secondary Education Board class 11 के सिलेबस का पार्ट है। चैनल में आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें ताकि आपका अपना YouTube Channel और ग्रो कर सके, और साथ ही आप नोटिफिकेशन को भी ऑन कर ले ताकि इस चैनल में जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए गाइस, आज का वीडियो को शुरू करते हैं।
तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। और किसी भी चीज़ को बताने से पहले जो आज का टॉपिक है कंस्ट्रक्शन ऑफ star diagram, तो सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि star diagram बोलते किसको है। तो गाइस, अगर शॉर्ट में आपको बताए तो क्लाइमेट का डेटा को एज अ डायग्राम यूज़ किया जाता है, उसी को हम लोग बोलते हैं star diagram. क्योंकि जब हम लोग इसको कंप्लीट कर लेंगे और हर एक पॉइंट को एक दूसरा से जोड़ देंगे तो ये देखने में हमको स्टार की तरह लगेगा, इसलिए इसको star diagram बोलते हैं, जो बेसिकली एक क्लाइमेट का डेटा होता है। तो चलिए गाइस, आज हम लोग देखते हैं कि आज कौन सा क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे और कैसे सीखेंगे हम लोग कि star diagram बनता कैसे है। तो सबसे पहले आपका स्क्रीन में आपको क्वेश्चन नज़र आता होगा। आज का क्वेश्चन है draw wind rose star diagram from the following data of wind rose for a place. तो देखिए गाइस, ऊपर से लेकर नीचे की तरफ सीरियल नंबर दिया हुआ है 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9। Direction of wind second point में है। ऊपर से सबसे पहले नॉर्थ है, north east, east, south east, south, south west, west, north west और काम। फिर हम लोग नंबर ऑफ डेज में देखेंगे तो नॉर्थ में 33 डेज है, नॉर्थ ईस्ट में 22 डेज है, ईस्ट में 25 डेज है, साउथ ईस्ट में 27, साउथ में 15, साउथ वेस्ट में 15, वेस्ट में 104 और नॉर्थ वेस्ट में 103 और काम है इसका 21। तो गाइस, ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि इसको बनाते कैसी है, और बनाने से पहले हमको सबसे पहले ये याद रखना है कि जब भी हम लोग इसको बनाना शुरू करेंगे तो सबसे पहले हमको इसका स्केल लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये पूरा डायग्राम या ये पूरा सॉल्व जो है वो स्केल के ऊपर डिपेंडेंट है। जब तक हम लोग स्केल नहीं लेंगे तब तक ये पूरा मैथ जो है या फिर ये सम्स जो है या ये डायग्राम जो है बन नहीं पाएगा। तो सबसे पहले स्केल लेना ज़रूरी है। यहाँ पे हम लोग कुछ भी नंबर ऑफ डेज को जो है एक सेंटीमीटर स्केल मान सकते हैं। तो हम लोग जो डायग्राम बना रहे हैं ये डायग्राम में हम माने हैं एक centimetre is equal to ten days, यानी दस दिन को हम एक सेंटीमीटर मान के ये डायग्राम बना रहे हैं। अब गाइस आप अलग-अलग तौर पे इसको ले सकते हैं, आप ट्वेंटी डेज़ भी ले सकते हैं, आप थ-, अ, तीस दिन भी ले सकते हैं इसको। लेकिन गाइस तीस दिन लेने में प्रॉब्लम हो जाएगा क्योंकि साउथ ईस्ट में, ईस्ट में ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सेवन है, थोड़ा सा, अ, मतलब उस तरीके से नहीं बन पाएगा। तो इसमें जब ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो आप जितना कम स्केल लीजिए लेने से, जितना कम आप स्केल लीजिएगा, जितना कम स्केल लेने से जो है उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले जो है हम आपको बता दिया है कि हम स्केल माने हैं एक centimetre is equal to ten days, जो सबसे आसान तरीके से बन सकता है। आपका स्क्रीन में नज़र भी आता होगा जिस तरीक़ा से हम सॉल्व किए, जो क्वेश्चन में था उससे कुछ अलग नहीं है। सीरियल नंबर वैसे ही one two three four five six seven eight और नाइन करके लिए है। उसके बाद आपको दिख रहा होगा नॉर्थ, जो, अ, नॉर्थ में, अ, थर्टी थ्री डेज था, उसको जो है हम लोग दस से डिवाइड करने के बाद, दस से तकसीम करने के बाद, चूँकि हम लोग एक ही सेंटीमीटर को दस दिन माना है तो थर्टी थ्री को, अ, टेन से डिवाइड करने के बाद थ्री पॉइंट थ्री सेंटीमीटर आया। टेन को ट्वेंटी, ए, ट्वेंटी टू को टेन से डिवाइड करने के बाद टू पॉइंट टू, फिर वैसे ही ट्वेंटी फाइव को टू पॉइंट फाइव, ट्वेंटी सेवन को टू पॉइंट सेवन, फिफ्टीन को वन पॉइंट फाइव, फिफ्टीन को फिर से वन पॉइंट फाइव और वन ज़ीरो फोर को टेन पॉइंट फोर और वन ज़ीरो थ्री को टेन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। और जो हमारा काम था ट्वेंटी वन, उसको भी जो है हम लोग टेन से डिवाइड करके टू पॉइंट वन सेंटीमीटर लेकर आए। तो ये गाइस बहुत ही आसान तरीका था। सबसे पहला स्टेप था कि हम लोग स्केल माने और स्केल मानने के बाद जो है वो नंबर ऑफ डेज़ को जितना हम लोग स्केल माना है उससे हम लोग डिवाइड कर करके एक पॉइंट निकाल ले। अब हम लोग चलेंगे सीधा डायग्राम की तरफ जहाँ से हमको डायग्राम बनाना है। तो गाइस डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले जो हमारा काम आया था यानी टू पॉइंट वन सेंटीमीटर, उसका हम लोग किसी भी साइड कोने में, राइट साइड हो या लेफ़्ट साइड हो, वहाँ पे हम लोग एक छोटा सा माप ले लेंगे स्केल से टान के टू पॉइंट वन सेंटीमीटर का। जैसे देखिए हम राइट में ले रहे क्योंकि हम राइट हैंडर है, ज़्यादा, अ, फ़ायदा होता है राइट साइड लेने से, इसलिए हम राइट में लिए। आप इसको लेफ़्ट में भी ले सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लिख दिए कि ये टू पॉइंट वन सेंटीमीटर है। उसके बाद इसको कंपास से मापना है। देखिए माप लिया। अब इसको जहाँ हमको डायग्राम बनाना है वहाँ पे कंपास को टू पॉइंट वन सेंटीमीटर में सर्कल बनाएंगे। ये बन गया सर्कल।
गाइस आपको टेंशन नहीं लेना है, वो थोड़ा सा हाथ में पसीना था इस वजह से कंपास स्लिप कर रहा है। उसके बाद सबसे पहला पॉइंट जो हम लोग लाए थे नॉर्थ में 3.3 स्केल लेने के बाद, वो हम लोग नॉर्थ में 3.3 सेंटीमीटर का ऊपर रखकर, जहाँ से हम लोग सर्कल किए हैं नॉर्थ में ऊपर रख के 3.3 सेंटीमीटर का लाइन टानेंगे। अब नॉर्थ में 3.3 सेंटीमीटर का लाइन लेने के बाद उसके बाद जो नेक्स्ट लाइन है नॉर्थ ईस्ट, जहाँ पे 22 डेज था और उसका स्केल आया था 2.2 सेंटीमीटर। 2.2 सेंटीमीटर का हम लोग लेंगे माप और नॉर्थ ईस्ट में 2.2 सेंटीमीटर सर्कल की तरफ से टानेंगे। उसके बाद हम लोग तीसरा पॉइंट जो ईस्ट था, ईस्ट में 25 डेज था और उसका स्केल आया था 2.5, तो हम लोग लेंगे 2.5 का माप और टानेंगे लाइन। उसके बाद चौथा पॉइंट जो है साउथ ईस्ट, जिसका नंबर ऑफ डेज 27 है और स्केल 2.7 है, उसको लेंगे हम लोग नाप और टान देंगे। अब हम लोग आएंगे नॉर्थ का सीधा सीधी जो कि है साउथ, और उसका नंबर ऑफ डेज था 15 और उसके स्केल आया था 1.5। अब हम लोग 1.5 का नाप लेंगे और उसको टान देंगे, एकदम नॉर्थ और साउथ सीधा होना चाहिए। हो गया। उसके बाद हम लोग लेंगे साउथ वेस्ट जो कि 15 डेज है और स्केल आया उसका 1.5 सेंटीमीटर। अब हम लोग टानेंगे वेस्ट जो कि है 104 डेज और उसका स्केल आया है 10.4।
और उसके बाद अब हम लोग लेंगे नॉर्थ वेस्ट, जिसका स्केल नंबर ऑफ डेज था 103 और स्केल आया था 10.3। इसको भी टान देना है। तो देखिए गाइस, हम लोग सब डायरेक्शन में टान दिया। उसके बाद जो है सब पॉइंट को एक दूसरे से जॉइन करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग कंपास का मदद लेंगे और कंपास से सबका साइड में पॉइंट कर देंगे, ताकि हम लोग जब लाइन, लाइन को जॉइन करेंगे तो हमारा आसानी हो। ये मिला दिया। अब मिलाना है ईस्ट को साउथ ईस्ट से, अब मिला रहे साउथ से, अब साउथ को साउथ वेस्ट से, अब साउथ वेस्ट को मिला दिया वेस्ट से, अब नॉर्थ वेस्ट, और आखिर में नॉर्थ को नॉर्थ वेस्ट से मिलाएंगे। हम्म, स्केल सही जगह नहीं बैठा था। तो गाइस मेरा सजेशन रहेगा कि आप लोग थोड़ा सा छोटा स्केल लें। मेरा बड़ा स्केल होने की वजह से कॉपी में बार बार फंस रहा, जिसका वजह से लाइन सही से नहीं टना पा रहा। आप लोग छोटा स्केल से बनाएंगे तो आसानी होगा। ये देखिए गाइस, ये हो गया डायग्राम कंप्लीट। अब सबका नाम लिख देना है, south, north, east, west, south east, south, sorry south west और साउथ ईस्ट लिखे थे हम। अब हम सबका नाम लिख दिए और बीच में जो काम था 21 उसको लिख दिए। अब गाइस हमको देना है heading, construction of a star diagram. Capital लिखे या स्मॉल लिखे? कैपिटल लिखते, स्मॉल में अच्छा नहीं लग रहा, या फिर कैपिटल ही लिखे या स्मॉल लिखे। हम्म, आपको जो पसंद आए आप उस लैंग स्मॉल लेटर में भी लिख सकते हैं और कैपिटल लेटर में भी लिख सकते हैं। तो चलिए गाइस हम लिख रहे आखिरकार कैपिटल में, जिसका वजह से हम मिटाया था।
ये हमारा हो गया construction of star diagram. O S होगा लास्ट में, छोड़ो बाद में लगाएंगे, पहले टान लेते हैं लाइन और अब लगा देते हैं एस। तो ये गाइस हमारा कंप्लीट हो गया construction of a star diagram. देखिए गाइस बहुत ही आसान और सिंपल।